Hello friends, welcome to my channel training and trick. आज मैं आप लोगों को schwing stetter RMC plant के बारे में बताऊंगा। यह है वर्जन cp30 का, हाफ MQ का है। इसे अपना कंप्यूटर से कैसा customer क्रिएट करते हैं, site कैसा बनाते हैं, recipe कैसा न्यू बनाते हैं, ये चीज़ मैं आप लोगों को इस video में बताने वाला हूँ। तो मैं चलिए वीडियो स्टार्ट करता हूँ। पहले आप लोगों को मास्टर में आना है। मास्टर में आने के बाद recipe में आना है। recipe मास्टर है, इसका शॉर्टकट भी है, ये देख रहे हैं आप, कंट्रोल are. जब कंट्रोल are कर देंगे तो आप नया बॉक्स ओपन हो जाएगा, ये विंडो ओपन हो जाएगा। ये देखिए, ये ओपन हो गया है। तो अब मुझे अब naya recipe बनाना है, तो अभी मुझे इसमें टाइप करना है M40, ये customer का नाम दे दिए, मान लीजिए AD infra. ये recipe नेम में इसे सेम नाम देना है। ये फ्रेंड्स, ये इसलिए मैं दे रहा हूँ AD infra, जैसे कोई स्पेशल customer है उसका जो है मिक्स यही चलेगा, यानी M40 का यही डिज़ाइन चाहिए, है ना। तो ये आप डाल भी सकते हैं, अगर आपने रिक्वायरमेंट नहीं है तो आप सिर्फ M40 डाल सकते हैं। कोई स्पेशल customer है तो आप यहाँ पे customer का नाम भी दे सकते हैं। ये तो ग्रेड हो गया, और यहाँ पे आप customer का नाम भी आप टाइप कर सकते हैं। इससे आपको पहचानने में आराम रहेगा कि हाँ ये customer को ये मिक्स डिज़ाइन जाएगा। इसलिए मैं यहाँ पर AD infra कर दिया हूँ, customer का नाम डाल दिया हूँ। अब यहाँ पे आपको 20 mm फिलअप करना है, जितना आपका क्वालिटी इंजीनियर देगा मिक्स डिज़ाइन उतना आपको यहाँ पे फिलअप करना है। ये क्रेसेंट हो गया, ये 10 mm हो गया। सीमेंट है, यहाँ पे सीमेंट का कॉलम जो है भर दें, 380 हो गया, फ्लाइज 90, वाटर 195 के हिसाब से। और ये मिक्सर कैपेसिटी मेरा हाफ MQ का प्लांट है, तो यहाँ मैक्सिमम कैपेसिटी इसकी 0.5 है। अगर 1 MQ का रहता है तो 1 MQ यहाँ पे देता है। तो आपको इसमें अगर बैच कम लेना है तो यहाँ कम कर सकते हैं, पर इससे ज़्यादा नहीं कर सकते, क्योंकि मैक्सिमम कैपेसिटी मिक्सर की 0.5 है, यानी हाफ MQ का है। यहाँ पे ऐड मिक्सर फिल कर दें, और ये आपका आ गया डेंसिटी। डेंसिटी इतना ही रहना चाहिए, यानी 2450 और 2500 इसके नियर अबाउट इतना रहना चाहिए, यानी ये टोटल मटेरियल का डेंसिटी है।
यहाँ पे ये पुराने मिक्स, ये सब ये मिक्स डिज़ाइन है। अभी मैं सेव करूँगा तो यहाँ पे शो करेगा। अब मैं सेव करता हूँ, ये मिक्स डिज़ाइन सेव हो जाएगा। अभी आपको नहीं दिख रहा है, स्क्रॉल मैं करता हूँ, नीचे करता हूँ, एंड आप लोग देख पा रहे हो सेव हो गया ये M40 AD infra. ठीक है, आप सिंपल क्या करना है, आपको सेव कर देना है। सेव कर देंगे, मिक्स डिज़ाइन मेरा सेव हो जाएगा। यहाँ से सेव करना है, यहाँ से सेव कर दिए, एग्जिट कर दिए। अब आपको बनाना है customer. यहाँ पे customer पे आ गए। अभी तो AD के नाम से नहीं है ना, तो AD infra कर देना है। AD infra यहाँ पर भी भर दीजिए AD infra, क्योंकि न्यू customer बना रहे हैं आप। स्पेस देना था, स्पेस मैं दे दिया। अब यहाँ पे देना है एड्रेस में मुंबई दे दीजिए, सिटी है, पिन कोड है, वो अपने हिसाब से आप आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप भर सब भी सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। फिर सेव कर दीजिए। सेव करेंगे तो ये आ गया AD infra. Exit कर दें इसको। अब आइए अब site पे, नया site कैसे बनाते हैं। site पे क्लिक करें, AD infra यहाँ पे चूज़ कर लीजिए। अब यहाँ पे करेंगे तो नहीं आएगा, site का नाम नहीं आएगा, तो site का नाम मुंबई दे दें। मुंबई आ गया, मुंबई फिलअप कर देता हूँ। यहाँ भी मुंबई भर दीजिए। अब सिंपल क्या करिए, आप सेव कर दीजिए। सेव करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा। ये सेव किया, यहाँ पे आ गया AD infra Mumbai. Exit कर दीजिए। दोस्तों recipe नया बन गया, customer नया बन गया, site नया बन गया। अब कैसे हम फिट करेंगे उसमें, जैसे plant चलाएंगे तो कैसे फिट करेंगे वो मैं बताता हूँ आपको। पहला जाना है आपको स्टार्ट प्रोडक्शन पर। ये स्टार्ट प्रोडक्शन पे गए तो ये विंडो ओपन हो जाएगा, ये इस तरह विंडो ओपन हो जाएगा। ये करना क्या है आपको, यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, ठीक है, तो आपको टाइप करना है AD infra first time. बार बार टाइप नहीं करना है, एक बार आपको यहाँ पे टाइप करना है बस। जब फिर दोबारा करेंगे तो दोबारा ये यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोबारा ये आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है ये बटन पे, तो ये AD infra आ गया है। ये यहाँ पे चूज़ कर लीजिए, site भी आ गया। अब क्या करना है, मिक्स डिज़ाइन ना जो M40 में बनाया था वो यहाँ पे लगाना है। यहाँ पे अभी तो नहीं आ रहा है, अभी देखिए नीचे स्क्रॉल कर रहा हूँ मैं, ये M40 AD infra, ये मेरा मिक्स डिज़ाइन जो मैं बनाया था यहाँ पर आ गया। अब यहाँ पे आप ट्रक नंबर दे दें, जो आपका जो है जो लोड करना है ट्रक नंबर यहाँ पे दे दीजिए। ये देखिए मिक्स डिज़ाइन पूरा आ गया है, जो मैं डाला था मिक्स डिज़ाइन जब बनाया था नया, ये सब सारा आ गया है। ये 10 mm 20 mm ये सब सारे आ गए, 20 क्रेसेंट 10 mm। यहाँ पे क्लिक किया, ये देखिए AD infra आ गया, AD infra आ गया, ये पूरा आ गया। ऑटोमेटिक customer कोड भी आ गया और site भी आ गया, M40 AD infra भी आ गया। ये पूरा मेरा मिक्स डिज़ाइन आ गया, यानी आपका customer भी आ गया, site भी आ गया और recipe भी आ गया। अब आपको क्या करना है, प्रोडक्शन करना है इसका 4 MQ 5 MQ जितना भी है आपका है। यहाँ पे ऑर्डर नंबर दे दें, ऑर्डर क्वांटिटी दे दें, जैसे आपका क्वांटिटी ऑर्डर कितना है, ऑर्डर क्वांटिटी 100 MQ, तो यहाँ पे 100 डाल दीजिए। यहाँ पे प्रोडक्शन डालना है आपको, जितना आपका ऑर्डर हो, मैं 6 डाल दिया हूँ। और यहाँ लोड सेंड पे 0 रखना है। तो जैसा एक गाड़ी दो गाड़ी आप लोड करते जाएंगे तो यहाँ पे बताता जाएगा। जैसे एक गाड़ी 6 MQ load करेंगे तो ये बताएगा, जब लोड हो जाएगा तब दूसरा गाड़ी में बताएगा, यहाँ पे 6 बताएगा, फिर दूसरा गाड़ी का जो है आप जब लोड कर देंगे फिर 12 बताएगा। तो फर्स्ट टाइम जब आप लोड कर रहे हैं तो यहाँ पे 0 रखना है। ये 6 MQ कर दिए, प्रोडक्शन करना है मुझे 6 MQ, 6 MQ type कर दिए। अब क्या करना है आपको, यहाँ से ट्रांसफ़र टू PLC यहाँ पे करेंगे ना तो ये हाईलाइट हो जाएगा। अभी जो है ये हाईलाइट नहीं है, यानी ऑन नहीं है स्टार्ट का। देखिए अभी मैं क्लिक किया, ये देखिए स्टार्ट हो गया, स्टार्ट यानी डार्क हो गया। अब जैसे ही आप स्टार्ट करेंगे यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो ये प्लांट ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा, यानी ऑटोमेटिक में स्टार्ट हो जाएगा। और स्टार्ट करने से पहले आपका बकेट नीचे रहना चाहिए, इसके बकेट नीचे रहना चाहिए और प्लांट जो है ऑटो में रहना चाहिए, यानी जो पैनल पे है उसका बटन ऑटो पे रहना चाहिए और मिक्सर का डोर जो है वो क्लोज रहना चाहिए। तो I hope दोस्तों कि वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और मैं अपने पैनल से भी बनाया हूँ पिछली वीडियो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग पैनल के बारे में जानकारी देख सकते हैं कि cp30 के पैनल से कैसे ऑपरेट करते हैं मैनुअल और ऑटो में, वो चीज़ मैं आप लोगों को बताया हूँ। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग जाके वहाँ से देख सकते हैं।